हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का exam guru यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को उत्तर प्रदेश पुलिस में रेडियो ऑपरेटर और असिस्टेंट ऑपरेटर के लिए जीके और साइंस का एक प्रैक्टिस सेट सॉल्व करवाने वाला हूं। बिल्कुल 2023 का नया प्रैक्टिस सेट है और दोस्तों जो भी क्वेश्चंस मैं इस वीडियो में करवाऊंगा वही सारे क्वेश्चंस आपको आने वाले परीक्षा में भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा उन सारे क्वेश्चंस के साथ साथ जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट जुड़े हुए होंगे वो भी मैं आपको वीडियो में ही बताते चलूंगा, तो आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। साथ में दोस्तों, अगर आप आज के इस प्रैक्टिस सेट का PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो PDF वीडियो समाप्त होने के बाद आप सभी को हमारे टेलीग्राम ग्रुप exam गुरु से मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया है। चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने स्क्रीन पे है। क्वेश्चन है कि डैश एक राष्ट्र की अपने नागरिकों की जीवन सुधारने की क्षमता को दर्शाता है। ऑप्शंस में है अंतर्राष्ट्रीय विकास, राष्ट्रीय विकास, घरेलू विकास और ग्रामीण विकास। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रीय विकास एक राष्ट्र की अपने नागरिकों की जीवन स्तर को सुधारने की क्षमता को दर्शाता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आर्थिक विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक राष्ट्र अपने लोगों के आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक कल्याण में सुधार करता है और यह लोगों के आर्थिक और सामाजिक कल्याण में सुधार के उद्देश्य से किया गया एक नीतिगत प्रयास होता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान में वर्तमान में कुल कितने भाग हैं? तो दोस्तों भारत के जो संविधान है इसमें वर्तमान में भागों की संख्या 25 है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। दोस्तों जब हमारे देश का संविधान निर्माण हुआ था तो उस समय टोटल 22 भाग थे, इसमें 8 अनुसूची थी और 395 अनुच्छेद थे, लेकिन वर्तमान में 25 भाग हो चुके हैं, 12 अनुसूची है और लगभग 448 अनुच्छेद है। इसी कारण से विश्व में भारत का संविधान दुनिया का सबसे लंबा संविधान माना जाता है। फिर इसके बाद अगला प्रश्न है 23 नंबर, जब संसद सत्र शुरू होता है तो सबसे पहले कौन सा काल शुरू होता है? देखिए दोस्तों, संसद में तीन तरह के सत्र होते हैं, तो जब भी संसद का सत्र प्रारंभ होगा तो उस समय जो पहला काल शुरू होता है दोस्तों, इसे हम कहते हैं प्रश्न काल। That means कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। दोस्तों आमतौर पर जब लोकसभा की बैठक करवाई जाती है तो पहला जो घंटा होता है वो प्रश्नों के प्रति समर्पित होता है और इसे ही प्रश्न काल कहा जाता है। संसद की कार्यवाही में इसका विशेष महत्व है और प्रश्न काल के दौरान जो सदस्य होते हैं लोकसभा में, वे प्रशासन एवं सरकारी गतिविधि से जुड़े हर एक पहलू पर प्रश्न पूछ सकते हैं। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन है 24 नंबर, चोल शिलालेख में उल्लेखित निम्नलिखित भूमि की श्रेणियों में से कौन सा सही ढंग से नहीं जोड़ा गया है? ऑप्शंस देख लीजिए आप सभी लोग।
ये रहा चारों ऑप्शन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, वेलान्वित जैन संस्थानों को दान में दी गई भूमि। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो चोल शिलालेख है उसके अनुसार से चोल राजा अपने लोगों को पांच प्रकार की भूमि उपहार में देते थे, जिसमें से एक भूमि आपने यहाँ पर देख लिया। दूसरा भूमि है ब्राह्मण ब्राह्मणों को उपहार में दिया जाने वाला। इसके अलावा तीसरा भूमि है दोस्तों साला भोग, एक स्कूल के रखरखाव के टाइप की भूमि होती है। फिर चौथा भूमि है देवदाना, मंदिरों को भेंट में दी जाने वाली मूवी। और जो पांचवा आपकी भूमि है वो आपका है दोस्तों पंची चंदम, जो कि जैन संस्थानों को दान में दिया जाता है। फिर इसके बाद अगला प्रश्न है पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि किस विधेयक में प्रावधान दिया गया है कि भारतीय न्यायाधीश भी यूरोपियन व्यक्तियों पर मुकदमा चला सकते हैं ताकि भारत में काम करने वाले अंग्रेज और भारतीय न्यायाधीशों के बीच में समानता स्थापित किया जा सके। तो दोस्तों यह जो प्रावधान है यह लागू किया गया था इल्बर्ट बिल के द्वारा। That means कि बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। दोस्तों यह जो इल्बर्ट बिल है इसे पेश किया गया था अठारह सौ तिरासी ईस्वी में और इसे पेश करने वाले वायसराय का नाम था इल्बर्ट, ठीक है, सर सीपी इल्बर्ट, उन्हीं के नाम पर इस बिल को इल्बर्ट बिल रखा गया है। इसके बाद अगला प्रश्न है छब्बीस नंबर, चंगेज खान किस जनजाति का शासक था? दोस्तों चंगेज खान मंगोल जनजाति का एक शासक है, तो सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि चंगेज खान ने मंगलो मंगोल साम्राज्य की स्थापना की और उसने मंगोलीय मैदानों पर कब्जा करके जनजातियों को एकजुट किया था और एक बहुत ही बड़ी एवं खूंखार सेना तैयार की थी। फिर इसके बाद अगला प्रश्न है सत्ताईस नंबर, सहारा रेगिस्तान किस महाद्वीप में स्थित है? ऑप्शन है अफ्रीका, दक्षिणी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका और एशिया। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों जो अफ्रीका महाद्वीप है वहीं पर आपका सहारा रेगिस्तान स्थित है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि दुनिया का सबसे गर्म रेगिस्तान उत्तरी अफ्रीका में ही स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न है अट्ठाईस नंबर, महाद्वीपीय संगीत में पर्पटी के मुख्य खनिज किसके घटक होते हैं? दोस्तों देखिए जो महाद्वीपीय संगीत होती है और उसमें जो पर्पटी होते हैं इसके मुख्य खनिज घटक के रूप में जाने जाते हैं सिलिका एवं एलुमिना। तो सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। दोस्तों इसे सियाल के नाम से भी जाना जाता है। सियाल का मतलब क्या हो गया? सीलिया और मैग्नीशियम मिक्स होते हैं, ठीक है ना। इसी प्रकार से इसका दूसरा नाम सिलिका को सियाल कहा जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है उनतीस नंबर, विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है? दोस्तों बी वन की कमी से होता है बेरी बेरी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके अलावा दोस्तों आपको मैं बता दूं कि बेरी बेरी रोग होने का एक और कारण है कि जो आपके भोजन होते हैं या फिर आहार होता है उसमें थायमिन की कमी हो जाती है और अगर आप बेरी बेरी रोग को कंट्रोल करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक स्वस्थ एवं संतुलित भोजन लेना चाहिए जिसमें मुख्य रूप से थियामिन प्रतिदिन शामिल हो। फिर इसके बाद अगला प्रश्न है तीस नंबर, अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब वस्तु से किस प्रकार का होता है? दोस्तों अगर आप अवतल दर्पण पर कोई प्रतिबिंब बनाते हैं यानी कि इमेज बनाते हैं तो इसका जो वस्तु है वो छोटा हो सकता है या फिर बड़ा हो सकता है। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब अवतल दर्पण वस्तु के बहुत करीब रखा जाता है तो एक अवहर्तक और आभासी छवि प्राप्त होती है, लेकिन अगर हम उसी वस्तु को दर्पण के बीच की दूरी बढ़ाते जाते हैं तो छवि का जो आकार है यानी कि जो इमेज का साइज है वो धीरे-धीरे कम होते जाएगा और वास्तविक छवि बनते जाती है, जिसे इंग्लिश में रियल इमेज कहा जा सकता है। इसके बाद अगला प्रश्न है इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि कंप्यूटर शब्दावली में एक बग क्या कहलाता है? दोस्तों देखिए, बग हम किसे कहते हैं? तो कंप्यूटर की जो प्रोग्रामिंग होती है अगर उसमें कोई त्रुटि हो जाए तो उसे बग नाम दिया जाता है। और दोस्तों अगर कंप्यूटर के प्रोग्रामिंग में कोई गलती या फिर त्रुटि हो जाती है तो बग जो है वो अप्रत्याशित परिणाम उत्पन्न कर सकता है, यानी कि जो रिजल्ट्स आपको चाहिए उस प्रोग्रामिंग के थ्रू उसके बिल्कुल अपोजिट आपको यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके बाद अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर, लोहे को जिंक की परत के द्वारा संरक्षित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? देखिए दोस्तों, लोहे को जिंक की परत के द्वारा अगर हम संरक्षित करते हैं तो इस प्रक्रिया को नाम दिया गया है गैल्वनीकरण। दैट मीन्स कि बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यहाँ पर होता क्या है दोस्तों कि जो आपकी लोहे की परत चढ़ाने की प्रक्रिया यहाँ पर होती है ना जिंक की, इसमें जस्ते को गर्म करके उसका घोल बनाया जाता है और उसमें स्टील को डुबाया जाता है। इस प्रकार से जस्ता और लौह का जो मिश्र धातु है इसका एक मोटा परत जम जाता है स्टील के ऊपर में, और फिर वायुमंडलीय जो भी परिस्थिति होती है उसके संपर्क में आने पर जो क्षारण होता है उससे इसकी रक्षा की जाती है। इसके बाद अगला प्रश्न है तैंतीस नंबर, निम्नलिखित में से ओजोन के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शंस में है ओजोन विषैला होता है, ओजोन पृथ्वी की सतह के निकट स्थित है, ओजोन सूर्य से आने वाली हानिकारक विकिरणों को अवशोषित करता है और ओजोन का फॉर्मूला ओ थ्री है। यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा कथन गलत दिया गया है। तो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, ओजोन जो है वो पृथ्वी की सतह के निकट स्थित होता है। ये वाला स्टेटमेंट पूरी तरह से गलत है। बाकी के इसके अलावा देखिए ओजोन विषैला होता है, बिल्कुल सही बात है। ओजोन का फॉर्मूला ओ थ्री है, यह भी बिल्कुल सही है। और सूर्य की ओर से जो आपके अल्ट्रावायलेट रेज आती है इन सभी से हमें प्रोटेक्शन करता है। अगर ये नहीं होता तो मनुष्य को क्या होता है यहाँ पर स्किन कैंसर हो सकता था इसकी वजह से। तो केवल आपका ऑप्शन नंबर बी जो है वही इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। फिर इसके बाद अगला प्रश्न है चौंतीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा वेब पोर्टल घरेलू कोयलों के उपयोग में लचीलेपन की सुविधा के लिए दिया जाता है? तो दोस्तों यह है आपका कोयला मित्र, यानी कि सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। दोस्तों कोयला मित्र पोर्टल का इस्तेमाल राज्य या फिर केंद्र के उत्पादक केंद्रों के द्वारा किया जाता है, जिस पर पिछले महीने के लिए विद्युत के निदर्शनात्मक नियत एवं जो परिवर्तनीय प्रभारों से जुड़ी सूचनाएं होती हैं इन सभी का मार्जिन को भी दर्शाया जाता है।
इसके बाद अगला प्रश्न है पैंतीस नंबर, रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Karl Landsteiner के द्वारा रक्त समूह यानी कि ब्लड ग्रुप्स की खोज की गई थी और इसी खोज के लिए दोस्तों उन्हें 1930 में फिजियोलॉजी या फिर मेडिसिन में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया है। इसके बाद अगला प्रश्न है छत्तीस नंबर, मनप्रीत सिंह किस खेल से जुड़े हुए हैं? दोस्तों मनप्रीत सिंह हॉकी टीम से जुड़े हुए हैं। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके अलावा दोस्तों जो 2012 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक हुआ था, इसमें भारत का प्रतिनिधित्व भी इन्हीं मनप्रीत सिंह के द्वारा किया गया था। इसके बाद अगला प्रश्न है सैंतीस नंबर, कोल्लम किस राज्य का पारंपरिक लोक कला है? ऑप्शंस में है तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, गुजरात और केरल। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, केरल राज्य का एक पारंपरिक लोक कला है जिसका नाम दिया गया है कोल्लम। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि कोल्लम अंदरूनी इलाका में रहने वाले जनजातीय समूह होते हैं, उनके द्वारा एक संगीत के रूप में मनाया जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है अड़तीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन वस्तुओं को स्पष्ट रूप से देखने के लिए नियोजित किया जाता है जो बाधा के कारण प्रत्यक्ष रूप से नहीं देखे जा सकते हैं? तो इसके लिए उपयोग किया जाता है पेरिस्कोप का, यानी कि डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसका मुख्य उद्देश्य होता है दोस्तों कि खुद को दुश्मनों के सामने लाए बिना या छिपकर किसी भी चीज को बाहर से देख सकते हो आप। जैसे इसका उपयोग पनडुब्बी वगैरह में किया जाता है, जो युद्धपोत होते हैं उसमें किया जाता है, क्रूजर या फिर जो युद्ध क्षेत्र के मैदान होते हैं उसमें छिपे सैनिकों एवं तोपखानों के अफसरों के लक्ष्य को देखने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। फिर इसके बाद अगला प्रश्न है उनचालीस नंबर, ओलिवर ट्विस्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? दोस्तों यह जो ओलिवर ट्विस्ट है इस पुस्तक को लिखा गया चार्ल्स डिकेंस के द्वारा, यानी कि बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। फिर इसके बाद अगला प्रश्न है चालीस नंबर, एक साइकिल की गति में क्या परिवर्तन होगा जब वह किसी खुरदरी सतह पर चलती है? तो देखिए दोस्तों जब साइकिल किसी खुरदरी सतह पर चलेगी तब इसका जो गति है वो यहाँ पर क्या होगा, तो गति उसकी कम हो जाएगी। क्यों कम होगा? क्योंकि वहां पर फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा और फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से जो रोटेशन होता है व्हील्स का साइकिल का उसमें कमी आ जाएगी और इसी वजह से उसके गति में भी कमी आएगी। तो ये था दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट जीके एंड साइंस के क्वेश्चंस आपके UP POLICE RADIO OPERATOR और असिस्टेंट ऑपरेटर के लिए। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अलग-अलग ग्रुप्स में शेयर करें। साथ में दोस्तों आप सभी लोग exam guru चैनल को सब्सक्राइब कर इसके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि आगे भविष्य में भी जब नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। साथ में इसका PDF आप लोग डाउनलोड कर लेना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram Group का लिंक मैंने डाल दिया है। तो मिलते हैं दोस्तों फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।